नमस्ते दोस्तों, Suneeta village food में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो अब भाई और बहन हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, उनसे हाथ जोड़कर निवेदन है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, मैं आज अपने खेतों से सब्ज़ी लेती हूँ, फिर चलती हूँ घर पे, जहाँ पे बनाऊँगी रेसिपी। यहाँ से मैं लूँगी सोया, पालक, मकोई और हरी धनिया। इधर मैंने धनिया, पालक, मूली, मकोई और यहाँ मैंने श्यामा तुलसी का पेड़ भी लगाया है, टमाटर हैं, गेंदा के पेड़ हैं जो गिर चुके हैं, हवा चल रही थी बारिश में। इधर मैं पालक को लूँगी आवश्यकता के अनुसार, फिर घर पे चलूँगी जहाँ पे बनाऊँगी रेसिपी। इधर मैंने सब्जियाँ अपनी आवश्यकता के अनुसार ले ली हैं। अब मैं इधर तोड़ूँगी मकोई को, फिर मैं घर पे चलूँगी जहाँ पे बनाऊँगी रेसिपी। दोस्तों, एक बार आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। मकोई शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, पालक भी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। पालक में आयरन होता है, मकोई लीवर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इधर मैंने सब्जियों को अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया है। अब मैं इसे काटूँगी। आलू को मैंने पतले स्लाइस में काट लिए हैं। एक प्याज लिया है, उसे भी पतले पतले स्लाइस में काट लिए हैं। लहसुन है, अदरक है, हरी मिर्च है और मैंने मीडियम साइज़ के दो टमाटर लिए हैं। इधर मैं सब्जियों को काट लेती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। इसी तरह मैं सारी सब्ज़ी को काट लूँगी। दोस्तों, एक बार आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में बताइएगा हमारी सब्ज़ी कैसी बनी हुई है। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्थी भी होती है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। इधर मैंने सारी सब्ज़ियाँ काट ली हैं, आप देख सकते हैं सब्ज़ियाँ हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब मैं जलाऊंगी चूल्हा। इधर मैं चूल्हे को जला लेती हूँ। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। इसमें मैं इसमें मैं आलू को थोड़ा भूनूंगी, फ्राई नहीं करूँगी, थोड़े तेल में भूनूंगी। सारे आलू को डाल दूँगी और इसी तरह चलाते हुए इसे थोड़ी देर तक भून लेंगे, दो तीन मिनट तक।
दोस्तों, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताइएगा हमारी सब्ज़ी कैसी बनी हुई है। खाने में बहुत ही टेस्टी और शरीर के लिए बहुत ही हेल्थी होती है। इधर आप देख सकते हैं आलू हमारा भुन चुका है, अभी थोड़ी देर तक इसे और भूनेंगे। अब आलू हमारा भुन चुका है, इसे मैं एक थाली में निकाल लेती हूँ। बचे हुए तेल में मैं तड़का लगाऊँगी। इसमें मैंने पका हुआ दो लाल मिर्च ली है सब्ज़ी को गार्निश करने के लिए, इसे भी फ्राई करके रख लेती हूँ। दोस्तों, कई, काफ़ी दिनों से मौसम ख़राब चल रहा था, आज हमारे यहाँ मौसम साफ़ है और धूप भी निकली है। आप लोगों के यहाँ कैसा मौसम है कमेंट करके बताना। लहसुन को लहसुन को भी मैं फ्राई करके रख लेती हूँ थोड़ा सा सब्ज़ी में ऊपर से गार्निश करने के लिए। सर्दियों के मौसम में लहसुन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है शरीर के लिए। अब मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ प्याज, इसी के साथ डाल दूँगी लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। इनको लाल होने तक भून लूँगी। इधर आप देख सकते हैं हमारा प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक भुन चुका है। अब मैं इसमें कटा हुआ टमाटर को डालूँगी। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर अच्छे से गल जाता है। इसको भी अच्छी तरह से भून लूँगी। टमाटर को गलने तक इसे पकाएँगे। टमाटर भी हमारा पक चुका है। जो मैंने हरी सब्जियाँ काट के रखी थी, अब मैं इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से चला दूँगी। खेत की ताज़ी सब्जियाँ हैं दोस्तों, पानी बहुत छोड़ती हैं। सब्जियों को गलने तक इसे पकाऊँगी। एक बार अच्छे से चला देती हूँ इसे और थाली से बंद कर दूँगी दस मिनट के लिए। इधर आप देख सकते हैं सब्जियाँ हमारी काफ़ी गल चुकी हैं और पानी भी बहुत छोड़ चुकी हैं। आप देख सकते हैं। थोड़ी देर तक इसे अभी और पकाऊँगी। पानी बिल्कुल सूख चुका है, इसे अच्छे से चला देती हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी आलू को जो मैंने भून के रख लिया है। इसके साथ सब्जियों के साथ आलू को भी दस मिनट तक पकाऊँगी। एक बार अच्छे से मिला देती हूँ। धीमी आंच पकाऊँगी।
आवे कोई तो आ जाओ नीचे।
बंद कर देंगे इसे पाँच मिनट के लिए।
थोड़ी देर तक अभी इसे और पकाऊँगी। इधर आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी पक रही है। एक बार फिर से इसे चला देती हूँ। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी हमारी बनी हुई है दोस्तों, एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। इसी तरह से चलाते हुए अब मैं इसमें डालूँगी ढेर सारा हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है। एक बार अच्छी तरह से इसे मिला देती हूँ। ढक देंगे इसे एक मिनट के लिए। इधर आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है। इसे मैंने चूल्हे से नीचे उतार दिया है। बहुत ही टेस्टी और हेल्थी हमारी सब्ज़ी बनी हुई है दोस्तों। सब्ज़ी के साथ खाने के लिए मैंने पराठा, चावल और मूली का सलाद बनाया है। दोस्तों, आप लोग अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट करके बताना हमारा वीडियो। कमेंट करके बताइएगा हमारी रेसिपी कैसी बनी हुई है। धन्यवाद दोस्तों, अब मैं मिलूँगी अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।